Friends, Dixon Technology का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट मार्केट एक्सपेक्टेशन को मीट नहीं किया। इसके अलावा आज मार्केट का सेंटीमेंट भी नेगेटिव था, जिसकी वजह से इसमें 18% से ज़्यादा की गिरावट हुई। एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में ऐसा मौका बार-बार नहीं मिलता है। ये कंपनी फ्यूचर में अच्छा रिटर्न दे सकती है, तो आप चाहो तो इस पे विचार कर सकते हो। हालांकि ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपना रिसर्च ज़रूर करें। Thanks for watching.